का आपके अपने YouTube channel AD smart classes में। हम लोग लेके आए हैं आप लोगों के लिए हिंदी की क्लासेस और अभी तक हम लोगों ने शायद पंद्रह क्लासेस हो चुकी हैं। कल की क्लास में हम लोगों ने समास देखा था और समास हम लोगों ने प्रयास ये किया कि एक ही क्लास में आप लोगों को पूरा जितना भी टॉपिक है समास का, जितना भी उसमें मटेरियल है, वो सब आपको प्रोवाइड कराएँ, सारी चीज़ों का एक्सप्लेन करें। तो जिसने समास नहीं देखा हो, समास टॉपिक, वो कल की क्लास देख सकते हैं। और आज हम लोग नेक्स्ट उसमें चलते हैं। तो देखो बेटा, संधि वगैरह सब हो गई हैं, कुछ मात्र कुछ टॉपिक बचे हैं, जैसे आपका जैसे आपका प्रत्यय हो गया, ठीक, कुछ टॉपिक बचे हैं जैसे प्रत्यय हो गया, इसके बाद वाक्य भेद हो गए, ठीक, मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ हो गई, इसके बाद आपका जैसे <clears throat> क्या बोलते हैं, वाक्य शुद्धि हो गई है, वाक्य शुद्धि, वाक्य शुद्धि के बाद हम लोग चलेंगे, हाँ ये चीज़ें हैं कुछ, जैसे साहित्य का पोर्शन हो गया, अलंकार हो गए, अलंकार हो गए, रस हो गए, ठीक, छंद हो गए, दोहा सोरठा, तो ये सब हम लोग साहित्य के पोर्शन में इन चीज़ों को देख लेंगे, रस छंद अलंकार, ये सब व्याकरण के पोर्शन में आ जाएंगे, है ना। तो इनको देखते हैं। आज हम लोग चलते हैं प्रत्यय पढ़ लेते हैं, थोड़ी देर का टॉपिक है और देख लो, प्रत्यय से भी क्वेश्चन आते हैं, उपसर्ग से आते हैं। उपसर्ग मैंने पढ़ा रखा है, उपसर्ग देख लेना। प्रत्यय आज हम लोग आज की क्लास में देख लेते हैं प्रत्यय। तो देखो पहले हम लोग प्रत्यय के विषय में पढ़ लें, प्रत्यय क्या है, ठीक, इसके बाद प्रत्यय कैसे बना, प्रत्यय का प्रयोग कहाँ होता है, पूर्व में होता है या पर में होता है, मतलब बाद में होता है, कैसे क्या होता है, ये हम लोग आज देख लेते हैं, ठीक। चैनल में जुड़ने के लिए आप लोग जिनको नहीं पता है या आप लोग क्लासेस को फॉरवर्ड कर दीजिए, मतलब शेयर कर दीजिए, हैं AD SMART CLASSES, <clears throat> जिससे जो बच्चे हिंदी वगैरह पढ़ रहे हैं aro aro के लिए बेटा अब हम लोग मेन टारगेट देखो, हम लोग पुलिस और जो ये चल रहा था UPP तो चल ही रहा है, साथ में aro aro को लेके लीड कर रहे हैं। कहने का मतलब है अभी इसकी इससे रिलेटेड जो भी आ, लेवल है उस लेवल से हम लोग पढ़ाएंगे, क्योंकि कुछ बच्चों की रिक्वायरमेंट है aro aro के लिए, तो हिंदी वही है, बस केवल लेवल थोड़ा अप डाउन है, तो हम लोग उसी लेवल से पढ़ाएंगे जिससे आपके ये सारी चीज़ें भी कवर हो जाएं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल पे इसको जो है ज्वाइन कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके इसको सब्सक्राइब करवा दीजिए। देखो इससे होगा क्या कि जितने भी अपडेट्स होंगी आप लोगों को मिलती रहेंगी। आगे चलते हैं हम लोग, आज प्रत्यय देख लेते हैं। प्रत्यय, अच्छा नाम तो सुना होगा, यहाँ पर जितने लोग बैठे हैं जो ऑफलाइन में, तो प्रत्यय देखो उपसर्ग भी नाम सुना होगा, है ना, प्रत्यय। अब प्रत्यय होता क्या है? हाँ, तो प्रत्यय देखो, प्रत्ययों का प्रयोग हम क्या करते हैं, बाद में करते हैं। बाद में किसके बाद में? धातु या शब्दों के जो भी होते हैं शब्द, उनके बाद में करते हैं, है ना। तभी देखो प्रत्यय के लिए एक प्रत्यय बना कैसे, प्रति, अय और अच, इससे मिलके आपका प्रत्यय बना, साथ चलने वाला, ठीक। प्रत्यय, प्रत्यय का प्रयोग कहाँ होता है, इसके लिए भी सूत्र आया, प्रत्ययः परश्च। थोड़ा संस्कृत को इंक्लूड किए दे रहे हैं क्योंकि बिना संस्कृत के अधूरा रहेगा। प्रत्ययः परश्च, प्रत्यय का प्रयोग कहाँ करेंगे, पर में। पर का मतलब देखो दो चीजें होती हैं, पूर्व और पर। पूर्व का मतलब पहले और पर का मतलब बाद में। तो प्रत्यय परश्च का मतलब हुआ प्रत्यय का प्रयोग बाद में होगा। किसके बाद में होगा, तो धातु या शब्दों के बाद में होगा, ठीक। देखो अब होता क्या है कि दो चीजें हैं हमारे पास, एक तो धातु है और दूसरे पद या शब्द हैं, ठीक। तो अब इन शब्दों के बाद और धातुओं के बाद, तो जिन प्रत्ययों का विधान धातु के बाद किया जाता है, जिन प्रत्ययों का विधान धातु के बाद किया जाता है, वे कैसे प्रत्यय होते हैं बेटा? कृत प्रत्यय होते हैं। कैसे प्रत्यय होते हैं? कृत प्रत्यय। इसके बाद जिनका प्रयोग हम शब्दों के बाद करते हैं वो प्रत्यय क्या कहलाते हैं? तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। कौन से प्रत्यय कहलाते हैं वो प्रत्यय? तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। बाकी संस्कृत में कई सारे हैं, स्त्री प्रत्यय है, सुबंत हैं, सुप प्रत्यय हैं, तिंग प्रत्यय हैं, ठीक, विकिरण प्रत्यय हैं, और तो ये सारे हैं। लेकिन यहां पर आप ये देखो, कृत और तद्धित दो प्रत्यय हैं। अब हम लोग चलते हैं, प्रत्यय समझ में आ गया ना, प्रत्यय क्या है, किसके विषय में पढ़ने जा रहे हैं। इनसे भी तो हम लोग बना देते हैं। जैसे देखो आवट सब, आवट प्रत्यय एक है, क्या है प्रत्यय? आवट। अब आवट को आपने लिख, लिख धातु के साथ जोड़ दिया, क्या बन गया?
लिखावट, है ना? तो लिखावट, बनावट, सज, सजावट, तो ऐसे करके भी तो हम शब्दों का निर्माण करते हैं ना। मतलब प्रत्ययों की भी भूमिका है शब्दों के निर्माण में, प्रत्यय और उपसर्ग, ये सबकी भूमिका अपनी अपनी है, ठीक। उपसर्ग एक, एक मिनट देख लेते हैं। उपसर्ग बेटा संस्कृत में 22 बताए गए, हिंदी में कुछ उर्दू के उपसर्ग ले लिए गए, कुछ अन्य उपसर्ग भी ले लिए गए, कुछ अंग्रेजी के उपसर्ग भी ले लिए गए, तो ऐसे करके कई सारे उपसर्ग हो जाते हैं, ठीक। तो उपसर्ग क्या होते हैं? उपसर्ग हमारे पूर्व में लगते हैं। जैसे देखो उपसर्ग का क्या हो जाता है, जैसे हार शब्द है, हार में आपने उपसर्ग लगा दिया आ, तो क्या बन गया? आहार बन गया। अब आपने यहीं पर प्रा लगा दो, ठीक, हाँ। अब यहां पर उप लगा दो, ठीक, यहां वी लगा दो, यहां पर परि लगा दो, तो देखो अभी एक और बचा, और देख लो अभी तमाम है, है ना। तो देखो यही मात्र हम, हमने इस पे छेड़खानी तो नहीं करी, नहीं करी ना, तो शब्द बनते चले गए कि नहीं बनते चले गए। उपसर्ग के लिए आया है उपसर्गेण धात्वर्थो बलादन्यत्र नीयते। देखो उपसर्गेण धात्वर्थो बलादन्यत्र नीयते आहार विहार प्रहार संहार परिहारवत। मतलब हुआ क्या कि एक ही शब्द में अगर हम उपसर्ग का प्रयोग करते हैं तो कहीं कहीं अर्थ बदल जाता है, कहीं और विशिष्ट हो जाता है, है ना। बलात् अन्यत्र नीयते, कहीं कहीं पर उसका परिवर्तन हो जाता है, कहीं और विशिष्ट हो जाता है। इतनी बात समझ में आ गई। चलो उपसर्ग तो बताना थोड़ा इसलिए जरूरी था क्योंकि प्रत्यय और उपसर्ग, प्रत्यय पढ़ने के पहले थोड़ा उपसर्ग के विषय में जान लो। अब देखो चल तो चलो आज हम लोग पीडीएफ देख लेते हैं इसकी, ठीक है। देखो अच्छा प्रत्यय तो हो रही है ना, विजिबल है, थोड़ा बड़ा कर दें इसको, हाँ छोटा हमें भी लग रहा था, अब सही है, देख लें स्क्रीन पे, हाँ सही दिख रही है, ठीक। देखो प्रत्यय क्या है, प्रत्यय शब्दांश होते हैं, शब्द नहीं होते। प्रत्यय क्या होते हैं? प्रश्न एक बन गया भाई साहब, प्रत्यय हैं।
शब्द, शब्दांश, पद या वाक्य या वर्णांश या वर्ण। लो, प्रश्न बनाने में क्या दिक्कत है? बताओ इसका क्या हो जाएगा? प्रत्यय हैं, शब्दांश हैं, ना कि शब्द हैं। प्रत्यय क्या है? शब्दांश। ठीक, इतनी बात समझ में आई? अच्छा आगे देखो। शब्दांश होते हैं जो शब्दांश शब्दों के अंत में लगकर मतलब शब्दों के पर में लगकर, पर का मतलब बाद में, है ना? तो जो शब्दांश शब्दों के अंत में लगकर या शब्दों के बाद में लगकर क्या करते हैं, उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं या विशेषता ला देते हैं, उन्हें हम प्रत्यय कहते हैं। शब्दों के अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं या तो शब्दों के अर्थ में क्या ले आते हैं, विशेषता ले आते हैं। तो बस वही हमारे प्रत्यय कहलाते हैं। कोई इतना पूछेगा आप लोगों से कि बेटा प्रत्यय कहाँ लगाए जाते हैं, तो आप क्या बताओगे? हाँ, प्रत्यय हमारे अंत में लगते हैं, बाद में लगते हैं, पर में लगते हैं। इसके बाद देखो, प्रत्यय के दो भेद बता दिए गए। हिंदी की बात हो रही है भाई साहब, संस्कृत वाले ना इसमें ध्यान दें अभी। प्रत्यय के दो भेद हैं, ठीक? संस्कृत में कितने भेद हैं? संस्कृत में सात प्रत्यय बताए गए, सात प्रकार के, ठीक? यहां देख लो, तो कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। अब देखो कृत प्रत्यय क्या होते हैं? कृत प्रत्यय जो हमारे होते हैं, जो धातुओं के बाद लगते हैं, ठीक? तो अब इनमें तुम इनके एग्जाम्पल देख लो। कृत प्रत्यय में जैसे देखो, ये देखो, कृत प्रत्यय क्या हो गए? देखो जैसे वाला है ना, लिखने वाला, पढ़ने वाला, पढ़ाने वाला, हंसाने वाला, गाने वाला। तो यहां पर भाई देखो, गाना एक क्रिया हो गई है ना। अब गाने वाला तो किसी एक व्यक्ति के विशेष का द्योतक हो गया कि नहीं हो गया? जैसे ये तो नाचने वाला है, तो अब नाचना एक क्रिया है, नाचना क्या है? क्रिया। लेकिन नाचने वाला वो तो किसी व्यक्ति विशेष को दिखा रहा है, वो किसी कर्ता को बता रहा है, तभी कर्त संबंधी वाले आ गए थे कि ये कर्तवाचक वाले हैं कृत प्रत्यय। इतना समझो कि कृत प्रत्यय में ये जितने भी हैं ये सब कृत प्रत्यय में आ जाते हैं। जैसे देखो हार है, पाल तो पालनहार हो जाएगा, पालने वाला, पालनहार का मतलब पालने वाला। तो देखो इससे दोनों प्रत्यय लगा के बना सकते हो ना, पालने वाला और पालनहार एक ही बन जाएगा ना। होनहार, राखनहार, खेवनहार, खेने वाला, नाव को जो खेता है उसको क्या बोलते हैं?
है ना? तो खेवनहार तो ये चीज़ें हो गई। तो यहाँ पर देखो प्रत्यय हिंदी में तुम लोगों को पहचानना सबसे सिंपल। अब देखो जैसे भुलक्कड़ लिखा है तो सीधा बता दो अक्कड़ लगा है है ना? पियक्कड़ कहीं लिखा है तो अंत में कौन सा प्रत्यय होगा? अक्कड़ होगा, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो, है ना? तो भुलक्कड़, घुमक्कड़, पियक्कड़, है ना? तो पियक्कड़ में क्या हो जाएगा? पियक्कड़, अरे लिखा भी तो है पियक्कड़, है ना? हमें लगा हम अपने मन से बोल रहे थे, वो भी पीडीएफ भी जानती है भावनाओं को, है ना? तो पियक्कड़ समझ गया, इसमें पियक्कड़ हो गया तो भाई साहब यहाँ अक्कड़ प्रत्यय लगा है, घुमक्कड़, फुदक्कड़। लोग कहीं नहीं देते, बोले बड़ा यार फुदक्कड़ आदमी है है ना? इधर उधर घूमता रहता है, फुदकता रहता है। अब देखो भाई साहब अच्छा देखो, अब तुम लोग इधर ना देखो, सपोज़ करो तुम लोगों ने अभी ये चीज़ नहीं पढ़ी, ठीक? अब ऐसे देखो, अब देखो यहाँ पर सपोज़ करो तुम लोगों ने अभी नहीं पढ़ा, अब ये देखो लड़ाकू लिखा है, अब इसमें कौन सा प्रत्यय होगा, अंत में क्या दिख रहा है? आकू दिख रहा है, बिल्कुल सही, है ना? जुगाड़ी आड़ी दिख रहा है, तो इसमें क्या समझने वाली चीज है? ऐसा कौन सा नियम कायदे कानून पढ़ने की जरूरत है जिसमें तुम इसमें पहचान ना पाओ? फ्री फोकट का नंबर है कि नहीं है बताओ? क्वेश्चन दे दिया जाए बसेरा लुटेरा, अब इसमें कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? लूट, लूट ये वाला अलग कर दो शब्द, कोई एक सार्थक शब्द मिल रहा होगा ना, लूट, लूट अलग कर दो, क्या बचा? एरा बचा। आगे देख लो, इसी यही लिखा होगा, यही लिखा है प्रत्यय, है ना? तो इतना तो खुद निकाल सकते हो, ऐसी तो है नहीं कि हिंदी पढ़ ना पाओ, है ना? इंग्लिश तो है नहीं कि पता चला लिखा के से स्टार्ट है पढ़ ना से रहे हो, तो ऐसा भी नहीं है, जो इसमें लिखा है वही पढ़ोगे, है ना? अच्छा ये देखो, तो बेटा ऐसे हम इसलिए ये पीडीएफ लाए कि पीडीएफ से तुमको ज्यादा से ज्यादा एग्जाम्पल्स मिलेंगे। हम बोर्ड में कितने बता देते एग्जाम्पल्स, बताओ आप ही बताओ, एग्जाम्पल भाई दस बारह लिख देते, है ना? लेकिन यहां पर क्या है कि आप कम से कम एक बार नजर में पड़ेगा, है ना? नजर में चीजें पड़ेंगी तो ज्यादा क्लियर रहेगा। देखो, अच्छा देखो इसमें बताओ, अब ऐसे ही पूछ लेते हैं, पालक लेखक गायक, इसमें क्या कौन सा प्रत्यय लगा होगा? हाँ, पाल हटा दो, क्या बचा? लेख हटा दो, क्या बचा? बस अक इसमें भी लगा है, अक इसमें भी लगा है, यही प्रत्यय होगा, होगा कि नहीं होगा? आगे देखो, खिवैया, गवैया, इसमें कौन सा? इसमें कौन सा प्रत्यय लगा है? देखो, अय्या अय्या लगा है है ना? इसको आई पढ़ेंगे, ए, आई, ओ, औ, है ना? ओ, औ, ऐसे ही पढ़ते हैं। जब बालक के शब्द रूप पढ़ते हैं, बालका, बालकऊ, बालकाह, ऐसे ही तो बोला जाता है। तो जब ये लिखा है आई तो इसको आई पढ़ेंगे, आई या, तभी तो खिवैया, गवैया, है ना? अच्छा यहाँ देखो, ये इतना सिंपल टॉपिक है, मज़ा आती है इसमें, केवल एग्जाम्पल देख लो बस, देखो। अच्छा इसमें बताओ बेटा, टिकाऊ में कौन सा है? आऊ, है ना? टिकाऊ, खड़ाऊ, कमाऊ, जड़ाऊ, बिकाऊ, चलाऊ, दिखाऊ, इसमें भी आऊ। इसके बाद भगोड़ा, ओड़ा हो जाएगा। भग, मंग, आ, हाँ तो ओड़ा हो जाएगा। ये ना समझना कि इनका कोई अर्थ निकल रहा होगा ना, ये लग के अर्थ अपना निकलवा लेते हैं, बाकी इनका अर्थ नहीं होगा। अब पूछो कि सर ओड़ा का अर्थ क्या होता है, है ना? तो ओड़ा ओड़ा कुछ नहीं होता, अय्या वैया एरा वेरा कुछ नहीं है, है ना? लेकिन वो अर्थ जैसे लुटेरा, लूट में लगा दो लुटेरा बन गया। हसौड़ा औड़ा हो जाएगा, डरावना आवना हो जाएगा, हँसी रेती ई हो जाएगा, इसमें हंस से हँसी बन गई, ई हो गई, रेत से रेती हो गई, ई लग गई कि नहीं लग गई बताओ, तो ई प्रत्यय हो गया। कोई समस्या है इसमें? तो बेटा ये ये तो पहचानना बहुत आसान है। हम लोग एग्जाम्पल और देख लेते हैं थोड़े बहुत। देखो अब ये आपको ये भी बताना, अगर भाई कर्मवाचक कृत प्रत्यय क्या होगा, ऐसे प्रत्यय जो लग के कर्म का द्योतिक, कर्म का ज्ञान करवा दें, जो कर्ता का ज्ञान करवाएँ, जैसे लुटेरा, तो लुटेरा एक कर्ता का ज्ञान करवा रहा था ना, लूटने वाला, पालनहार, पालन करने वाला, तो वहां कर्ता का बोध हो रहा था। ये प्रत्यय क्या है, इनसे कर्म का बोध होता है तो इसको कर्मवाचक बोल दिया गया। तो ये तो नहीं पूछा जाएगा, ये पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में कौन सा प्रत्यय है। ठीक, देखो बिछौना में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा, आप लोग बताओ। औना हो जाएगा, है ना। इसके बाद खिलौना में, करनी में कौन सा हो जाएगा? करनी नहीं बेटा, कर कर कर, ये तो हमारी धातु ही हो गई। कर, कतर, ओढ़, चल, सूंघ, चल, ये क्रियाएं है कि नहीं है? तो नी जोड़ा जा रहा है, नी जोड़ रहे हैं। देखो पहले ये समझ लिया करो कि इससे कौन सा अर्थ निकल रहा, कोई एक सार्थक शब्द निकाल लो, उसमें जोड़ दो। जैसे देखो झूल, घेर, ठेल, मेल, गिर, दौड़। अब इसमें क्या लग गया? कौन सी मात्रा लग गई? यहाँ से अर्थ निकालो, देखो पहले निकालना सीखो। क्या लिखा है? झूल, राधा झूल रही है है ना? राधा झूलती है। तो झूल हो गया, घेर हो गया, ठेल हो गया, मेल हो गया, गिर हो गया और दौड़ हो गया। अब यहाँ पर तुम ये सार्थक शब्द निकाल दिए, अब इनमें देखो कौन सा प्रत्यय लगा है। तो यहाँ पर कौन सा प्रत्यय लग गया? आ की मात्रा लग गई, तो यही आ प्रत्यय हो जाएगा। देख लो यहाँ पर एक बार, ये देखो आ प्रत्यय लग गया। कौन सा प्रत्यय लग गया? आ प्रत्यय लग गया, ठीक। आगे देखो, आप ही लोग करो इसको तब मजा आएगी। देखो बेलन, ढक्कन, चुभन, बंधन, इसमें कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? देखो इससे एक चीज अलग करो, बंध। बंध अलग हो गया ना, बंध शब्द होता है ना, बंध, और बंध से ना लग गया, शुभ ना, बेल ना, तो इसमें ना प्रत्यय लग जाएगा। कसौटी, कसौटी में कौन सा? कस। अब औटी, औटी की ना औटी, तो यहाँ औटी हमारा क्या हो गया? औटी क्या हो गया? प्रत्यय हो गया, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग ऐसे देख लेते हैं कि प्रत्यय निकालना आसान है। देखो भुलावा, दिखावा, बुलावा, इसमें कौन सा हो जाएगा? भुलावा, दिखावा, इनमें कौन सा हो जाएगा? आवा हो जाएगा। भूल, दिख, ठीक। तो आवा प्रत्यय, बुला, बुल, बुलाना तो बुलाना से बुलावा, छल से छलावा, पहन से पहनावा। तो ये आप लोग जब एक दो बार रिवाइज करोगे इनको तो ये समझ में आ जाएंगे। देखो उठान, मिलान, उड़ान, यहां पर आन हो जाएगा, आन प्रत्यय हो जाएगा, ठीक। और आवट इसमें हो जाएगा, लिखावट, बनावट, ठीक। हाँ इसमें बेटा ये हो जाएगा आपका, ये देखो आहट, जैसे घबरा में लगा तो घबराहट, गड़गड़ाहट, है ना, मुस्कराहट, जगमगाहट, चिल्लाहट, चहचहाहट, छटपटाहट। ती लगाओ तो गिनती, भरती, बढ़ती, चढ़ती, धरती, घटती, चलती, इन सब में आपका ती प्रत्यय लग जाएगा। कौन सा प्रत्यय लग जाएगा? ती प्रत्यय लग जाएगा।
ठीक है तो अब जैसे करनी लिखा है, करनी में कौन सा? कर और नी तो प्रत्यय कौन सा हुआ? जो बाद में आपको वर्ड दिखे, जो आपको शब्दांश दिखे, वही हमारा प्रत्यय हो जाएगा। ठीक? देखो जैसे गढ़ंत, भिड़ंत, रटंत, हसंत, लिखंत, अंत लगा है, हस, अंत, हसंत तो आपका अंत प्रत्यय हो जाएगा। चलो भैया, ये तो निकाल लोगे ना अब। कोई बहुत तगड़ी चीज़ तो नहीं बता दी। हाँ कही तो सर ये तो कभी हमने सुना ही नहीं था, पता नहीं कहा बता दिए, है ना? देखो, ऐसा कुछ भी नहीं बताया जो कभी ना सुना हो, है ना? लिखावट, बनावट, है ना? कसौटी, ये सब सुने हुए हैं। भवन अन प्रत्यय लगा है, देखो। भव अन भवन, जल अन जलन, ठीक चलन, ये सब हो जाएँगे। देखो, आ या या, आ या या, ये भी प्रत्यय है। जैसे देखो पूजा, ठीक? तो पूजा पूजा में क्या हो जाएगा? कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? पूज, आ, पूजा, है ना? आ प्रत्यय हो जाएगा। इच्छा में आ प्रत्यय हो गया, प्रथा में आ प्रत्यय हो गया, विद्या में या हो गया, कथा में आ हो गया, मृगया में या हो गया, सूखा में आ हो गया, भूला में आ हो गया, भिक्षा में आ हो गया। बताओ, ये निकालना किसी, किसको टफ लग रहा? हाथ उठाओ अच्छा। बताओ। बेटा नाम क्या है आपका? नहीं, इसका। विमल। तो विमल बताओ, इसमें कुछ टफ लगा तुमको? है? पूजा में कौन सा प्रत्यय है? हैं? पूजा। आ प्रत्यय है भाई, या तो कहीं पूजा में दिख ही नहीं रहा है है ना? इसके बाद देखो, विद्या में, विद्या विद्या में या है, जो अंत में दिख जाए वही मार दो, है ना? विद्या में कौन सा प्रत्यय है? या प्रत्यय मृगया में, मृगया, या प्रत्यय है, बस बात खत्म। ये तो तुम्हारे सामने उसने लिख दिया उत्तर, आराम से उससे छांट के लिख दो, है ना? अब देखो आते हैं हम लोग। अच्छा इसमें बताओ, जैसे ये लिखा है दाता, कर्ता, धर्ता, वक्ता, नेता, विधाता, निर्माता, इसमें कौन सा दा, इसमें कौन सा प्रत्यय होगा? ता प्रत्यय हो जाएगा बस। कर्त में ता जोड़ दोगे, कर, कर्ता क्री में, कर्ता, है ना? धर्ता, नेता, बस हो गए। इसमें देखो कौन सा प्रत्यय हो जाएगा, दे, गे, पे, ए हो जाएगा या या हो जाएगी, ठीक। आगे देखो, आगे चलें।
देखो, कह रहे हैं धातु मतलब क्रिया शब्दों को छोड़कर संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण व अव्यय शब्दों के अंत में आने वाले शब्दांश को तद्धित प्रत्यय कहते हैं। कहने का मतलब वही हुआ ना कि क्रिया के बाद ना आए, बाकी चाहे जिसके बाद आए, है ना? तो क्रिया के अलावा अन्य किसी के अंत में आने वाले शब्दांश क्या कहलाते हैं? तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। पहचान लोगे कौन सा कृत है, कौन सा तद्धित है? कृत कौन सा होगा? जो धातु के बाद आएगा। तद्धित कौन सा होगा? जो धातु के अलावा अन्य किसी के बाद आएगा। जैसे संज्ञा के बाद आ जाए, सर्वनाम के बाद आ जाए, ठीक, विशेषण के बाद, अव्यय के बाद। तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय शब्दों के अंत वाले जो शब्दांश होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? तद्धित प्रत्यय बोलते हैं। ठीक, देखो अब भाई साहब देखो, जैसे सोना है, सोना में लगाओ आर प्रत्यय लगाओ, सुनार बन जाएगा। गांव में लगाओ गंवार बन जाएगा, आर प्रत्यय लगाना है, है ना, गंवार बन गया। आगे देखो, वान प्रत्यय लगाना है आपको, गुण में लगाओ वान प्रत्यय। अच्छा हम इसको इस बार ढक दें, बिल्कुल ऐसे ऐसे पढ़ो मस्ती के साथ, है ना। चलो अब देखो, गुण में वान लगाओ क्या बन जाएगा? धन में लगाओ, गाड़ी में लगाओ गाड़ी वान, गाड़ी वान मतलब गाड़ी को चलाने वाला, है ना। अब देखो जुआ में आरी लगाओ, आड़ी लगाओ, पूजा में लगाओ पुजारी, भीख में लगा दो भिखारी, ठीक। एरा लगाओ, एरा प्रत्यय लगाओ भाई साहब इसके साथ, चित्त के साथ, हाँ चित्त के साथ लगाओ, हाँ सांप चितेरा बन जाएगा, सांप के बाद सपेरा बन जाएगा, अंध के बाद अंधेरा बन जाएगा, मामा का, चाचा का, चाचा का चचेरा, फूफा का फुफेरा बन जाएगा, लाख का लखेरा बन जाएगा, घास का घसेरा बन जाएगा। कोई दिक्कत? बस ये पढ़ने में अच्छा मजा आ रही कि नहीं आ रही? मुख में लगाओ देखो ईया, मुख में ईया लगाओ तो क्या बन गया? दुख में लगाओ, आड़त में लगाओ, आड़तिया बन जाएगा। भाई जो जो शब्द यूज़ करते हो, आड़तिया, है ना? अब इसके बाद बिचौला में लगाओ, बिचौलिया बन जाएगा। हाँ रस में लगाओ, रसिया, तौल में लगा दो, तौलिया बन जाएगा। ले शब्द तो तुम्हें बनाने हैं, सारी चीज़ें तुम्हारे पास हैं, तौल में लगाओ, तौलिया बना दो, है ना? बताओ कोई समस्या? बिचौला से बिचौलिया हो गया, रस से रसिया हो गया, रस में एक प्रत्यय लगाओगे तो रसिक बन जाएगा, रसिक का मतलब भी रसिया, है ना? देखो, कारी या कार, गीत में लगाओ, गीतकार, इनमें कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है, बस गीतकार बोल दो, है ना? जो शब्द चलते हैं वही बोल दो। जानकार, गुणकार, वान लगा दोगे गुणवान हो जाएगा, जानकार, कलाकार। अब देखो, अब ची प्रत्यय लगाओ भाई साहब, ये आया है अपने लेवल का, है ना? ची प्रत्यय लगाओ अफीम में, है? अफीम में लगाओ ची प्रत्यय, साथ में दोनों को बोलो, अफीम के साथ लगाओ, अफीमची हो जाएगा, है ना? मसालची हो जाएगा, खजाना में लगाओगे खजांची हो जाएगा, नकल में लगाओगे नकलची हो जाएगा, है ना? गांजा में एड़ी लगाओ क्या हो जाएगा, भाँग में लगाओ एड़ी, भंगेड़ी हो गया। ये शब्द जरूर याद रखना, ये तुम्हें कहीं ना कहीं लोग मिल जाएँगे घूमते टहलते, है ना? तो इनको ऑब्जर्व किया करो कि ये किस प्रत्यय से मिलके बने, इनके लिए पर्सनल शब्द बनाए गए, है ना? गांजा से गंजेड़ी, भाँग से भंगेड़ी, पीना से पियक्कड़, समझ रहे हो भाई साहब? पानी भी पी सकता है, पीने वाला काम है, लेकिन पीने का सेंस हमेशा किसमें होता है? हाँ, तो पीने का बस सिर्फ एक आता है, तो पीने से पियक्कड़ अक्कड़ लगा दिया। <laughs> तो ऐसे करके देखो इनका भी यार एक अपना लाइफ स्टाइल होती है ना, बिल्कुल मतलब एक लेवल ऊपर है ना, इनको मोह माया से मतलब नहीं होता, बस इनके पास शाम को दो ढाई सौ रुपए का जुगाड़ हो जाए, बस बात खत्म, है ना। तो उनका भी देखो यहाँ पर वर्णन है। चलो अब उन्हीं पे ज़्यादा डिपेंड नहीं रहते हैं, नहीं तो पेपर ताप के चला देंगे, है ना। आगे देखो बेटा, आहट लगाओ, जरा सी आहट होती है, कड़वाहट, है ना, चिकनाहट, तिलमिल में लगाओ, तिलमिलाहट, इसके बाद घबरा में लगाओ, फड़फड़ा में लगाओ, फड़फड़ाहट बन गया। कोई समस्या? ये तुम पहली क्लास किसी को दिला दो, वो भी बिल्कुल आगे आगे बोलेगा, है ना। प्रत्यय वगैरह ऐसे हैं। आस लगाओ मीठा में। अब कोई पूछ ले, सुनो, अब कोई पूछ ले तिरस्कार में कौन सा प्रत्यय है, कोई पूछ ले तिरस्कार में कौन सा प्रत्यय है, तिरस्कार। तो लास्ट में हमने क्या लगाया? कार लगा दिया बस। कार हो गया, वही कार है। कौन सी कार? कार प्रत्यय वाली कार। ठीक? ये सी, ये वाली ए बी सी डी वाली सी माने कार नहीं, ये वाली कार नहीं, ये वाली कार, है ना? तो ये हमारा प्रत्यय हो गया कार। अच्छा। देखो, पता है, एक उपसर्ग और प्रत्यय से हम शब्द भी बना देते हैं। जैसे देखो, बे उपसर्ग है, बे उपसर्ग है कि नहीं है? उर्दू का उपसर्ग है बे, है ना? पढ़े हो बे उपसर्ग। अब उसमें आपने एक प्रत्यय लगा दिया कार, क्या बन गया? बेकार। बना बेकार लेकिन है एक शब्द, है ना? बेकार बन गया बेकार, है ना? आगे चलो। अच्छा ये कुछ ब्लर हो गई है, लेकिन समझ लो, अक प्रत्यय लगाना है, ठंड में लगाओगे ठंडक हो जाएगा, कड़ा में लगाओगे कड़क हो जाएगा, भन में लगा दोगे भनक हो जाएगा, है ना? हाँ इसके बाद देखो, टोकर, अब ई प्रत्यय लगाना है, टोकरा में लगाओ, टोकरी खुरपा में लगाओ, खुरपा में ई लगाओ, खुरपी, है ना? कोठा में लगाओ, या हाँ तो कोठी हो जाएगा, प्याला में लगाओ, प्याली पहाड़ में लगाओ, कटार में लगाओ, बस बस बस, बिल्कुल बना दिया तुम लोगों ने। इसको टोकरा को टोकरी बना दिया, खुरपा को खुरपी बना दी, है ना? कुछ नहीं करना, इसे ही प्रत्यय लगा दो, बात खत्म। कहाँ लगा जा रहा है? कटारी, नाली, नाला से नाली, मंडल से मंडली, है ना? बताओ कोई समस्या? आगे चलें? अच्छा अब भैया एक और बचा। ये देखो बंगाली, मद्रासी, गुजराती, लखनवी, है ना? ये सभी प्रत्यय लगा दोगे, दिल्ली, है ना? देहलवी बन जाएगा, लखनवी बन जाएगा। आठ से आठवां, पाँच से पांचवां तो वहाँ प्रत्यय लग गया। दो से दूसरा दूसरा, दो से दूसरा बनता है ना, तीन से तीसरा बन गया। तो बस तीन से तीसरा, इनमें सरा प्रत्यय लग गया। अब बताओ, ये कभी लगता था कि सरा कोई प्रत्यय होता होगा, है ना? सड़ा बड़ा तो समझ में आता है, सरा कौन सा होता है? सरा प्रत्यय होता है, है ना? सरा प्रत्यय है और सरा प्रत्यय अगर हम दो में लगा देंगे दूसरा बन जाएगा, तीन में लगा देंगे तीसरा बन जाएगा।
अब देखो, ई प्रत्यय लगाओ, पाप में लगाओ तो क्या बन जाएगा? पापी बन जाएगा, त्यागी बन जाएगा, जंगली, है ना? हाँ धन में लगाओ, मान में मानी, हिंद में हिंदी, सुख में सुखी, ज्ञान में ज्ञानी, गुलाब में गुलाबी, नील में नीली, है ना? पियर में पीली, हो जाएगा ना? पीला में पीली बन जाएगा, बस। देखो, लू या आलू, लू या आलू प्रत्यय भी होता है, श्रद्धालु, दयालु, कृपालु, श्रद्धालु, ईर्ष्यालु, बस बेटा जोड़ देना है तुम्हें। अब अगर जिसको जोड़ना आ गया भाई साहब, वो तोड़ना भी सीख जाएगा, है ना? तो पहले जोड़ना सीख लो। चमक में ईला जोड़ो, चमकीला, पत्थर में पथरीला, रंग में रंगीला, रस में रसीला, जहर में जहरीला, हट में हठीला। देखो आरी जोड़ दो, पुजारी, भिखारी, ये तो शायद कहीं देखा था अपन लोगों ने। एक में एक जोड़ो, पथ में पथिक, दिन का दिन, दैनिक, मास का मासिक। हाँ बेटा, एक से एक चीज देख लेना, एक तुम लोगों को समझा दें, समझ लेना। एक प्रत्यय जब जोड़ते हैं, वैसे संस्कृत में क्या होता है, ठक और ठई, दो प्रत्यय होते हैं, ठीक। ठक और ठई प्रत्यय होते हैं, इनकी हलंत्यम सहित संज्ञा हो जाती है, बचता क्या है, केवल ठा बचता है। फिर एक सूत्र आता है ठस से कहा। ठस से का कह, क्या कहता है कि ठस से इकहा, कि ठस की जगह क्या हो जाए, इक हो जाए, ठा की जगह इक हो जाए, तो बस ठा की जगह इक हो जाता है, वही इक प्रत्यय, इक प्रत्यय आपका यहां पर ले लिया गया, किसमें, हिंदी में ले लिया गया, हिंदी ने ठक ठई नहीं लिया, ठीक। तो ये इसका ओरिजिन, ये इसका ओरिजिन बता रहे हैं कि कहां से ये चीज आई। ठस से कहा एक प्रत्यय है, और एक प्रत्यय को हम जब इसमें लगाएंगे तो इसमें होता क्या है, जो प्रथम स्वरवर्ण होता है, प्रथम स्वरवर्ण उसकी क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है। जैसे देखो, अब वृद्धि करके देखना, मजा आएगी। इसमें दिन है, ऐसे समझो दिन लिखा है तो आप इसको ऐसे ही तो लिखोगे, दिन, है ना। अब दिन में बेटा एक प्रत्यय लगाया तो हमने बताया कि जहां भी एक प्रत्यय लगेगा उसमें जिस भी वो शब्द के साथ लग रहा है उसका पूर्व स्वर वर्ण क्या हो जाएगा, वृद्धि हो जाएगी। और वृद्धि संज्ञा किसकी होती है, तो ए ओ आई औ, नहीं, आ आई औ, ठीक। तो देखो इनकी वृद्धि संज्ञा होती है क्योंकि संस्कृत में बताया गया वृद्धिरादैच।
हम इसलिए बता रहे हैं कि इनकी वृद्धि संज्ञा क्यों बोली गई। इन कोई प्रश्न कर ले कि सर इन्हीं की वृद्धि संज्ञा क्यों होती है, और भी तो स्वर हैं, हम उनको वृद्धि संज्ञा क्यों नहीं मानते? तो हमारी व्याकरण शास्त्र बताता ही है वृद्धिरादैच आत ऐच वृद्धि संज्ञा से आत। तो जो आ है और ऐच ऐ औ, ठीक, तो ये इनकी क्या हो जाती है वृद्धि संज्ञा। तो देखो अब ई, इसकी वृद्धि संज्ञा आ तो आएगा नहीं क्योंकि ये बिल्कुल अलग है, और इस आ के साथ ई मिला हुआ है, तो इन्हीं की वृद्धि में यही तो आएगा, इनका वृद्धि संज्ञा की यही तो होगा। अगर कहीं उ होता तो उ में ये आ और उ मिलके बना होता है तो उनका वृद्धि संज्ञा औ हो जाता। ये कुछ ना कुछ मिल रहे हैं, है ना। तो अब देखो ई का आप वृद्धि कर दो तो ई की जगह वृद्धि संज्ञा क्या लिख दोगे? तो बताओ कौन सा लिख दोगे? ऐ लिख दोगे, है ना। तो यहां पर द लिखो और ए लिख दो, इसके बाद ना लिखो फिर इक लिख दो। अब बेटा दा में ए जोड़ दो तो क्या हो जाएगा? ऐ। ये ए की मात्रा एक लगी है, जब इसमें शब्द में वर्ण में लगाओगे तो दो हो जाएंगे, दैनिक। तभी तुमने देखा होगा दिन में लगा दिया दैनिक बन गया। इतिहास में लगाओगे तो क्या बन जाएगा? ऐतिहासिक बन जाएगा, समझ गए ना। तो ऐसे ही देखो उपनिषद में लगाओगे तो क्या बन जाएगा? ऊ का औ हो जाएगा, तो औपनस औपनिषदिक, ठीक। तो ये समझ लेना कि ये हमारा क्यों स्वरवर्ण हो जाता है, समझ रहे हो? ये हमारा इसीलिए हो जाता है, ये जो सूत्र हैं ये बताते हैं कि भैया प्रथम स्वरवर्ण की हम क्या कर देंगे, वृद्धि कर देंगे, और वृद्धि संज्ञा इनकी इनकी हो जाती है, ठीक। इसके बाद देखो, देखो आयन, तो वात्स्य में लगाओ वात्स्यायन बन जाएगा, कात्य में लगाओ कात्यायन बन जाएगा, है ना। दांड में लगाओ तो दांडायन बन जाएगा। नारा में लगा दो बेटा, नारा में लगाओ आयन, नारायण। अच्छा नारा शब्द का अर्थ पता है? What is the meaning of word नारा? हाँ नारा क्या, पजामा वाला नारा नहीं है, हंसो नहीं नालायक कहीं के। नारा मतलब होता है हमारा, देखो बहुत अच्छा वर्ड है ये, तो तुम लोगों को जानना चाहिए बेटा। बिमल समझना तुम बेटा, है। नारा होता है आपहा। अब कह दो ये कौन सा एक बला बता दी <laughs> है ना। तो ये का मतलब होता है जल, ठीक। अब कोई पूछे नारा का मतलब तो क्या बताओगे? जल। क्या बताओगे बेटा? जल। तो देखो तभी तो भगवान नारायण कहां पर हैं? क्षीर सागर में लेटे रहते हैं प्योर जल में, है ना। तो जल के, जल का जिनका आयन है, जल रूपी जो जिनका आयन है, वही तो भगवान नारायण है। तो नारा मतलब होता है आपह, नारा मतलब आपह, आपह माने जल, जल माने H two O, H two O माने वाटर, समझ गए।
चलो बेटा, आज हम लोग प्रत्यय यहीं तक रखते हैं, ठीक? मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जो है आप लोग इसको देखते रहिए वीडियोस, और वीडियोस पूरा देखिएगा आप लोग, जो भी है, ज़्यादा देर के नहीं है, चालीस मिनट का मुश्किल से हुआ है वीडियो। तो इसके बाद बने रहिए आप लोग इस अपनी क्लासेस में, AD SMART CLASSES में, और टेलीग्राम चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें आपको ये पीडीएफ्स अवेलेबल हो जाएंगी, ठीक, मिल जाएंगे आप लोगों को। स्वतः से पढ़िए। देखो, जब तक आप खुद नहीं पढ़ेंगे तो टीचर, किसी भी टीचर की वो औकात नहीं है कि भाई साहब वो केवल चीज़ें बता दे और आप हर चीज़ों को गेन कर लो, है ना। आपको स्वतः मेहनत करनी पड़ेगी। टीचर क्या होता है, टीचर केवल आपको एक गाइड कर सकता है, है ना, कि ये कर लो, ऐसे कर लो, वैसे कर लो। करना बेटा तुम्ही को पड़ेगा, पहाड़ में तुम्ही को चढ़ना है, किताबें तुम्ही को खत्म करनी है, प्रैक्टिस सेट तुम्ही को लगाने हैं, टीचर आपको बता देगा, गाइड कर देगा। चलो फिर मिलते हैं हम लोग कल नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।